loksabha में केंद्रीय वित्त मंत्री nirmalasitharaman ने साल 2024-25 का पूर्ण budget पेश किया। मोदी 3.0 का यह पहला budget है, जिसे सत्ता पक्ष के लोग शानदार बता रहे हैं। हालाँकि budget पर विपक्ष लगातार हमलावर हो रहा है। केंद्रीय budget को राजस्थान में भी सत्ता पक्ष ने अच्छा बताया और खूब तारीफ की, लेकिन विपक्ष द्वारा इसे पूरी तरह से निराशाजनक बताया, क्योंकि budget में राजस्थान का नाम तक नहीं लिया गया। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं thenagari news. Budget पर govindsinghdotasara, ashokgehlot समेत कई विपक्ष नेताओं ने प्रतिक्रिया दी। वहीं अब sachinpilot ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव और राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री sachinpilot ने केंद्रीय budget पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि वित्त मंत्री ने budget में अनेक प्रदेशों की योजनाओं का उल्लेख किया, लेकिन राजस्थान की ईआरसीपी और यमुना लिंक योजना के कोई घोषणा नहीं की, जो प्रदेश की जनता के साथ छलावा है। जबकि केंद्र की मंत्री ने अपने मौजूदगी में मध्य प्रदेश और हरियाणा के साथ एमओयू करवाए थे। वित्त मंत्री ने इस budget को रोजगारोन्मुखी बताने का प्रयास किया, जो कि दर्शाता है कि BJP सरकार ने स्वीकार कर लिया है कि बेरोजगारी चरम पर पहुँची है। budget में दिखाए गए कदमों से बेरोजगारी कम नहीं होने वाली, क्योंकि निम्न और निम्न मध्यम वर्ग में महँगाई के कारण खपत बढ़ नहीं पा रही है। सरकार को हर हालत में सरकारी पूंजीगत व्यय को और बढ़ाने और जोर देना होगा। पायलट ने आगे कहा कि केंद्र सरकार के अधीन चल रहे लगभग 10 लाख रिक्त पदों को भरने को लेकर भी वित्त मंत्री budget में चुप्पी साधे रही, जो साबित करता है कि सरकार बेरोजगारों को केवल निजी क्षेत्र की ओर धकेलना चाहती है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा मनरेगा पर वित्त मंत्री द्वारा budget भाषण में एक शब्द भी नहीं बोलना समझ से परे है। कांग्रेस घोषणा पत्र की इंटर्नशिप योजना budget में शामिल करके BJP सरकार ने स्वीकार कर लिया कि कांग्रेस की नीतियाँ सदा से देश के हित में रही हैं। इस budget से ना महँगाई कम होगी, ना बड़ी मात्रा में रोजगार उत्पन्न होने और ना ही राजस्थान को कोई विशेष योजना मिलेगी। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए thenagari news. शुक्रिया।